Sudan में कम होने की बजाय बढ़ती जा रही है हिंसा और झड़प। Sudan में हिंसक झड़प की भेंट चढ़ा पाकिस्तानी दूतावास। पाकिस्तानी दूतावास पर चली अंधाधुंध गोलियां। हमले को पाकिस्तान ने बताया वियना कन्वेंशन का उल्लंघन। अब से कुछ दिन बाद जैसे हालात पाकिस्तान के बनने वाले हैं, उसका एक अनुभव पाकिस्तान अभी से झेल रहा है। Sudan में जमकर गोलीबारी और बमबारी हो रही है। राजधानी खार्तूम दहल गई है। चारों तरफ दहशत का माहौल है। आसमान में धुएं के गुब्बार देखे जा रहे हैं और इस बीच खार्तूम में पाकिस्तान के दूतावास पर हमला हुआ। इसकी जानकारी खुद पाकिस्तान के दूतावास ने बयान जारी करते हुए दी। दरअसल आर्मी और पैरामिलिट्री फोर्सेस के बीच लड़ाई पांच दिनों से हो रही है। इसके बाद भी इसके खत्म होने का कोई संकेत नहीं दिखाई दे रहा है। हालात बिगड़ते जा रहे हैं। इस बीच पाकिस्तान के दूतावास का कहना है कि सूडानी सशस्त्र बलों और रैपिड सपोर्ट फोर्स के बीच झड़पों के दौरान तीन गोलियां दूतावास में लगी हैं, जिससे चांसरी की इमारत को नुकसान पहुंचा है। उसका कहना है कि यह घटना वियना कन्वेंशन का घोर उल्लंघन है, क्योंकि मेजबान सरकार राजनयिक मिशनों को सुरक्षा देने के लिए पूरी तौर से जिम्मेदार है। पाकिस्तान ने दोनों पक्षों से अपील की कि वो संयम बरते और Sudan सरकार से उनके दूतावास की सुरक्षा बढ़ाने के लिए कहा। साथ ही साथ तत्काल प्रभाव से सुरक्षा कर्मियों को तैनात करने का अनुरोध भी किया। इसके अलावा दूतावास ने सभी पाकिस्तानियों को घर पर रहने और बिगड़ती सुरक्षा स्थिति के चलते अनावश्यक बाहर जाने से बचने की सलाह दी है। राजधानी खार्तूम में करीब एक हजार से ज्यादा पाकिस्तानी रहते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि सुरक्षा बलों के बीच झड़पों को देखते हुए हजारों लोग राजधानी को छोड़कर भाग गए हैं। ये पलायन लगातार जारी है। बताया जा रहा है कि लड़ाई के दौरान सड़कों पर शव मिले हैं जो कि गोलियों से छलनी थे। अब तक दो सौ सत्तर से ज्यादा लोग मारे गए हैं। रैपिड सपोर्ट फोर्स का कहना है कि अगले चौबीस घंटे के लिए सीज फायर करेंगे, जिस तरह से सेना की ओर से की गई थी। बता दें, साल दो हज़ार इक्कीस के तख्ता पलट होने के बाद सत्ता पर कब्जा करने वाले दो जनरल्स की सेना के बीच शनिवार को हिंसा भड़क उठी। ये लड़ाई सेना प्रमुख अब्देल फत्ताह अल बुरहान और उनके डिप्टी मोहम्मद हमदान डागलो के बीच है। डागलो के ऊपर आर एस एफ की जिम्मेदारी है और दोनों ही जनरल की सेनाएं अब आपस में भिड़ चुकी हैं, जिसका खामियाजा वहां पर रहने वाले लोगों को भुगतना पड़ रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.